नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर, जहां पे हम पढ़ रहे हैं norcet 2020 के लिए कुछ special MCQs, that is image based और ट्रिकी एमसीक्यूज। तो वीडियो की इस कड़ी के अंदर आज हम लेके आए हैं एक नया एमसीक्यूज वीडियो जिसका नाम है norcet 2020 IMAGE BASED MCQ, जहां पे हम पढ़ने वाले हैं कुछ IMAGE BASED MCQs और उनके यूजेज और उनके बारे में कंप्लीट डिटेल और विद रैशनल वो यूज उस चीजों के बारे में हम डिफाइन करने वाले हैं। तो कहीं नहीं जाइएगा, जुड़े हुए रहिएगा अपने इस यूट्यूब चैनल से और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे जितने भी इमेजेज है वो सारे के सारे रिपीटेडली क्वेश्चंस आस्क्ड है डिफरेंट टाइम्स इन दिल्ली एम्स। तो सबसे पहला एमसीक्यू यहाँ पे है, Look at picture and identify the code which is used in which of the following situation. आपको पिक्चर को देखना है, एक कोड दिया हुआ है उसको आइडेंटिफाई करना है और बताना है कि ये किस सिचुएशन के अंदर काम में लिया जाता है। फर्स्ट पिक्चर है आपके पास कोड ब्लू, है ना, कोड का नाम है कोड ब्लू और ये किस सिचुएशन में काम में लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है बॉम्ब थ्रेट, सेकंड ऑप्शन है कार्डियक अरेस्ट, फोर्थ ऑप्शन है फायर एंड लास्ट ऑप्शन है इन्फेंट या चाइल्ड एबडक्शन। आपको पता लगाना है कि ये कोड जो है वो कौन सी सिचुएशन में काम में लेते हैं। बहुत बढ़िया, कई लोगों ने बहुत शानदार जवाब दिया है, बोले सर ये तो कोड कार्डियक अरेस्ट के लिए होती है। कोड ब्लू जो होती है वो किसके लिए होती है? कार्डियक अरेस्ट के लिए। तो आपने बिल्कुल सही पहचाना, बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कोड ब्लू जो है यूज किया जाता है एक patient with cardiac arrest, cardiac arrest blue, B code blue, cardiac arrest. अच्छा, डिफरेंट टाइप की कोडिंग जो हॉस्पिटल में काम में लेते हैं वहां पे किस किस कोड को किस किस से डिनोट करते हैं उसको मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब करता हूं। यहाँ पे इमरजेंसी कोड्स के अंदर देखिएगा, अगर कोड रेड है हॉस्पिटल सेटअप में ये सब काम में लेते हैं, कोड रेड है तो ये फायर के लिए काम में लिया जाता है, कोड रेड आपको पूछे। कोड पिंक जो है ये पूछा हुआ सवाल है एग्जाम के अंदर, लास्ट टाइम के एग्जाम में पूछा है इन्फेंट एबडक्शन के लिए, इन्फेंट एबडक्शन के लिए कोड पिंक ये पूछा हुआ सवाल है। और कोड रेड है फायर के लिए, कोड ब्लू अभी अपने पढ़ा है कार्डियक अरेस्ट के लिए, जो यहाँ पे लिखा हुआ देखो कोड ब्लू जो है वो किसके लिए है, कार्डियक अरेस्ट के लिए। तीन बातें तो आपको याद रखनी रखनी है, कोड पिंक, कोड रेड और कोड ब्लू। इसके अलावा कोड ग्रे सीवियर वेदर के लिए, कोड ब्राउन है बॉम्ब थ्रेट के लिए, जो ऑप्शन में था बॉम्ब थ्रेट, इसके लिए कोड ब्राउन। और अगर हैजार्डस मटेरियल है वहां पे, हैजार्डस मटेरियल है तो स्पिल, स्पिल मटेरियल जो है वो हैजार्डस मटेरियल होता है, तो उसके लिए ये जो है कोड काम में लिया जाता है ऑरेंज, तो कोड ऑरेंज काम में लिया जाता है हैजार्डस मटेरियल और स्पिल, स्पिल मैनेजमेंट के दौरान। कोड येलो जो होता है वो इंटरनल डिजास्टर या एक्सटर्नल डिजास्टर के लिए काम में लेते हैं, कोड येलो इंटरनल और एक्सटर्नल डिजास्टर। कोड ब्लैक जो होता है वो टोरेंडो के लिए काम में लेते हैं, ये not so important. Code रेड ड्रिल, फायर ड्रिल, ये सब हमने पढ़ी है, फायर के लिए कोड रेड होता है। कोड रस जो है वो पेशेंट डिस्टर्बेंस के लिए काम में लेते हैं, और कोड सिल्वर जो है वो वियोलेंस के लिए काम में लेते हैं। आपको तीन कोड तो एटलीस्ट याद रखने हैं, कोड रेड, कोड पिंक और कोड ब्लू। इसके लिए ब्राउन बॉम्ब के लिए, ग्रे सीवियर वेदर के लिए, ऑरेंज जो है वो स्पिलेज मटेरियल के लिए, और येलो जो है वो इंटरनल और एक्सटर्नल डिजास्टर के लिए। तो ये कोडिंग इंपॉर्टेंट है, इमरजेंसी कोडिंग इनको बोलते हैं। तीन कोड आपको याद रखने हैं क्योंकि सवाल यहीं से बनेगा। नेक्स्ट है identify the image which is given below. आपको इमेज को आइडेंटिफाई करना है। This is the image, ये इमेज आपको दिया हुआ है, आपको ये बताना है कि ये किस चीज का इमेज है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, maximum people are correct. It's, it's Pinard fetoscope. क्या है ये? पिनार्ड फीटोस्कोप। ये इमेज किसका है? पिनार्ड फीटोस्कोप का। पिनार्ड फीटोस्कोप जो है वो यूज किया जाता है in for the purpose of listen the heart rate of a foetus during pregnancy, है ना। लिसन करने के लिए, क्या listen? Listen the heart rate. किसकी heart rate? Fetal heart rate, है ना, fetal heart rate of foetus, है ना, या हम कह सकते हैं फीटल हार्ट रेट। तो पिनार्ड फीटोस्कोप काम में लेते हैं फीटल हार्ट रेट को लिसन करने के लिए प्रेगनेंसी के दौरान, फीटल हार्ट रेट को सुनने के लिए। इसका एक और नाम है, क्या नाम है? पिनार्ड फीटोस्कोप को किस नाम से जाना जाता है? पिनार्ड फीटोस्कोप का दूसरा नाम क्या है? इसका दूसरा नाम है पिनार्ड हॉर्न। हॉर्न बजाते हैं ना अपन, ऐसा हॉर्न जैसा ये दिखता है, इसको पिनार्ड हॉर्न भी कहते हैं। पिनार्ड फीटोस्कोप का दूसरा नाम पिनार्ड हॉर्न भी है, है ना। फीटल हार्ट रेट को सुनने में ये काम में लिया जाता है। नेक्स्ट है identify the image which is given below. Next image आप लोगों के लिए, and this is the image. आपको आइडेंटिफाई करना है ये किस तरीके का इमेज है और ये कहाँ काम में लिया जाता है। वेरी गुड, ये ना रिपीटेडली क्वेश्चन है, दिल्ली एम्स ने इसको कई बार पूछा है, लास्ट एग्जाम में भी इसको पूछा है। ये इमेज है सीटीजी मशीन, बहुत अच्छे, सीटीजी मशीन। ये क्या है? सीटीजी मशीन। सीटीजी क्या होता है? कार्डियोटोकोग्राफी, है ना, इसका फुल फॉर्म होता है cardio tocography machine. Cardio tocography machine कहाँ काम आती है? सीटीजी मशीन, कार्डियोटोकोग्राफी मशीन जो है वो कहाँ काम में आती है? ये सीटीजी मशीन है, ईसीजी नहीं है, सीटीजी। कहाँ काम में आती है? ये यूज की जाती है टू परफॉर्म, आपको पता होगा एंटीनेटल पीरियड के दौरान, एंटीनेटल पीरियड के दौरान कॉन्ट्रास्ट, स्ट्रेस कॉन्ट्रास्ट टेस्ट और नॉन स्ट्रेस एनएसटी और एसटी, है ना, जो काम में लिया जाता है। तो ये नॉन स्ट्रेस टेस्ट जो काम में लिया जाता है एंटीनेटल पीरियड के दौरान, एनएसटी जो करते हैं नॉन स्ट्रेस टेस्ट, है ना, उसमें इसको यूज किया जाता है और लेबर के दौरान इसको यूज लेते हैं। तो एंटीनेटल पीरियड के दौरान नॉन स्ट्रेस टेस्ट और इसके अलावा ड्यूरिंग लेबर, है ना, ड्यूरिंग लेबर इसको यूज किया जाता है। क्या इंडिकेट करती है मशीन से, क्या पता चलता है? इससे हम फीटल हार्ट रेट उसमें वेरिएशन चेक करते रहते हैं। आपने पढ़े होंगे एसिलरेशन, ओबीजी में पढ़ते हैं acceleration, D acceleration, late D D acceleration, है ना। तो ये जो एसिलरेशन और डी एसिलरेशन वगैरह है, इनको रूल आउट करने के लिए फीटल हार्ट रेट में ये वेरिएशन है और इनको रूल आउट करने के लिए कार्डियक टोकोग्राफी नाम का ये मशीन काम में लिया जाता है। सीटीजी मशीन का नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है। प्रीनेटल पीरियड के दौरान और लेबर के दौरान इसको यूज किया जाता है, सीटीजी। नेक्स्ट है identify the image which is given below, और दिस इज द इमेज। आपको पहचानना है ये किस तरीके का इमेज है। एक सीजर है, लेकिन ये कौन सा सीजर है, क्योंकि शकल से आपको सीजर ही दिख रहा है, लेकिन ये सीजर कौन सा है ये आपको पहचानना है। तो वो सीजर जिसके अंदर आप देख रहे हो कि यहाँ पे जो हैंडल है वो इस तरीके का है, आगे ये इस तरीके का हैंडल, आगे इस तरीके से इसको दिया हुआ है स्ट्रेटली टाइप। ये कौन सा सीजर है? तो इस सीजर का नाम है मैट जैन बॉम सीजर। क्या नाम देते हैं? मैट जैन बॉम सीजर। इस सीजर का नाम है मैट जैन बॉम सीजर्स। ये कहाँ यूज होती है? तो it is use to cut, to cut delicate tissue. जितने भी डेलिकेट टिश्यू होते हैं उनको कट करने के लिए, डेलिकेट टिश्यू को कट करने के लिए इसको क्या किया जाता है, यूज किया जाता है, है ना। ये मायोसीजर की तरह ही होती है, लेकिन ये मायोसीजर नहीं है। इसके अंदर लॉन्गर हैंडल होते हैं, है ना। ब्लेड का रेशियो जो होता है, ये जो आगे की ब्लेड है इसके रेशियो से हैंडल जो होते हैं वो ज्यादा लॉन्ग होते हैं, है ना। तो लॉन्गर हैंडल होते हैं ब्लेड के रेशियो से मायोसीजर की तुलना में। मायोसीजर की तुलना में मायोसीजर में इतना हैंडल लॉन्ग नहीं होता है, इसमें ज्यादा लॉन्ग हैंडल होता है। तो बाकी ब्लेड दोनों में लगभग सेम दिखती है, लेकिन हैंडल का यहाँ पे फर्क है। तो इसमें लॉन्गर हैंडल है और इसका जो एंड होता है, एंड पार्ट, वो ब्लंट होता है। कैसा होता है? ब्लंट। तो लॉन्गर हैंडल है ना, और ब्लंट एंड, और use for the cutting of delicate tissue. Scissor का नाम दिया हमने मैटजेन बॉम सीजर। नेक्स्ट है identify the image which is given below and this is the image what it is. Last scissor को हमने मैटजेन बॉम सीजर के नाम से जाना। अब इसका, इसको हम अगर देखें तो इस सीजर के अंदर जो हैंडल है वो थोड़े स्लाइटली स्मॉल है देन मैटजेन बन, और इसके अलावा इसमें एक स्पेसिफिक बात है कि इसमें एक ये ग्रूव टाइप दी हुई है, है ना। ये ग्रूव जो है वो इस सीजर में ही होती है, इस तरह की ग्रूव यहाँ पे है।
और आगे का जो कटिंग एरिया है वो थोड़ा साफ टाइप का दिखता है। तो इस सीजर को नाम दिया जाता है मायो सीजर, जिसकी हमने बात की। ये कौन सी सीजर है? मायो सीजर है। इस सीजर का नाम है मायो सीजर। मायो सीजर जो होती है वो यूज की जाती है for the cut of suture and supplies. इसको सूचर को कट करने के लिए काम में ली जाती है ना, फॉर सूचर कटिंग इसको यूज किया जाता है। जितने भी सूचर्स होते हैं उनको कट करने के अंदर ये दो तरह की होती है, स्ट्रेट भी आती है और कर्व्ड भी आती है। अभी ये मायो सूचर जो है वो कैसी है? कर्व्ड टाइप की है। स्ट्रेट भी होती है ये, कर्व्ड भी होती है, ये कर्व्ड टाइप की है। और जो भी हैवी टिश्यू होती है, फेशिया होती है, मसल होती है, यूट्रस की, ब्रेस्ट की, उन सबको हमें कट करने में ये मदद करती है, है ना। तो ये कटिंग के पर्पज से मायो सीजर का यूज होता है, कटिंग पर्पज, फेशिया, टिश्यू, उन सबको कट करने में काम में लेते हैं। स्ट्रेट और कर्व्ड दो तरह की मायो सीजर अवेलेबल होती है, अलग अलग साइज में ये अवेलेबल होती है और हैवी टिश्यू को कट करने में इसको मदद करती है। ये ये अभी कर्व्ड टाइप की है, ये स्ट्रेट मायो सीजर भी अवेलेबल होती है, स्ट्रेट भी होती है और कर्व्ड भी होती है। ये कर्व्ड टाइप की है, है ना। कुछ मायो सीजर जो होती है वो स्ट्रेट भी अवेलेबल होती है। तो दो इसके टाइप है, ये मायो सीजर है। अगर हम दोनों सीजर में कंपेयर करें तो अभी हमने बात की थी, एक होती है मेटजेन बॉम्ब सीजर, तो ये मेटजेन बॉम्ब सीजर है जिसमें लॉन्ग हैंडल है, लेकिन मायो सीजर में हैंडल जो होता है वो लॉन्ग नहीं होता है। तो हमने बोला मायो सीजर की तुलना में इसमें हैंडल जो होता है वो बहुत लॉन्ग होता है, है ना। और इसके अलावा इसका जो ये पार्ट है ये भी लेंथ में ज्यादा होता है मायो सीजर की बजाय। मायो सीजर थोड़ी विड्थ में ज्यादा होती है, मायो सीजर जो होती है वो विड्थ में ज्यादा होती है और ये स्लिम होती है और थोड़ा लॉन्ग होती है। ये दोनों के अंदर बेसिक डिफरेंस होता है, मेटजेन बॉम्ब सीजर और मायो सीजर। मेटजेन बॉम्ब को डेलिकेट टिश्यू को कट करने में और मायो सीजर को हैवी टिश्यू को कट करने में यूज करते हैं। तो अलग अलग यूजेज है दोनों के अंदर। Next, this is the image, you have to identify what it is. ये किस तरीके का इमेज है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है। बहुत ही बढ़िया। तो इस इमेज को, इस इंस्ट्रूमेंट को हम डेनवर जो है रिट्रैक्टर के नाम से जानते हैं, है ना। ये एक रिट्रैक्टर है और इस रिट्रैक्टर को नाम देते हैं डेवर रिट्रैक्टर। डेवर रिट्रैक्टर जो है वो यूज किया जाता है, रिट्रैक्टर यूज मैनुअली यूज करते हैं इसको, है ना, मैनुअल यूज करते हैं। हैंडल है यहाँ पे और इसे इसको होल्ड करके पीछे के एरिया को और मैनुअली इसको यूज करते हैं और रिट्रैक्ट करते हैं डीप एब्डोमिनल और चेस्ट इंसिजन के ऑर्गन को, है ना। वेरियस विड्थ के अंदर अलग अलग विड्थ में ये अवेलेबल होते हैं। और जब भी हम कोई चेस्ट इंसिजन लगाते हैं, एब्डोमिनल इंसिजन लगाते हैं, तो उसको होल्ड करने में इसको काम में लिया जाता है मैनुअली। रिट्रैक्टर होते हैं, स्किन को रिट्रैक्ट करके रखते हैं ताकि सर्जरी को जो है आराम से कैरिड आउट किया जा सके। तो ये डेवर रिट्रैक्टर इसको हमने बोला, D E A V E R, Deaver retractor, retractor है। एग्जाम्पल एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है, इमेज से आपको याद रखना है, डेवर रिट्रैक्टर।
नेक्स्ट है look at the picture and identify what it is. I think आप आराम से इसको पहचान गए होंगे, बहुत बहुत जो है इजी इमेज है ये। ऑप्शन देता हूं मैं आपको, cervical venous, central venous catheter, Foley's catheter, Ryle's tube and last one is the feeding tube. What that image is, ये किस तरीके का इमेज है, you have to identify. Very good, it's C C central venous catheter. ये इसी को हम क्या बोलते हैं, सेंट्रल लाइन। सेंट्रल के अंदर लगती है, दो वेन होती है सेंटर के अंदर, इंटरनल जुगुलर वेन और इसके अलावा सब क्लेवियन वेन. सेंटर में दो वेन होती है, इंटरनल जुगुलर वेन और सब क्लेवियन वेन. इंटरनल जुगुलर और सब क्लेवियन वेन के अंदर लगने वाला जो कैथेटर होता है, जो लाइन होती है, उसको कौन सी लाइन कहते हैं हम, सेंट्रल लाइन कहते हैं। तो it is use in the in the purpose of central area, central venous catheter बोलते हैं, है ना। और इंटरनल जुगुलर वेन और सब क्लेवियन वेन में इसको यूज किया जाता है for the purpose of intravenous fluid और पेरेंटल थेरेपी। जब भी हाइपरटोनिक टाइप का सॉल्यूशन अपने को देना होता है तब हम सेंट्रल लाइन वहां पे काम में लेते हैं। इसके अलावा यहाँ पे फॉलिस कैथेटर है जो कि यूज किया जाता है यूरिनरी ड्रेन के पर्पज से। राइल्स ट्यूब जो है वो स्टोमक को डीकम्प्रेस करने के लिए और फीडिंग पर्पज से यूज करते हैं। फीडिंग ट्यूब का भी वही पर्पज है, है ना। तो ये अलग अलग तरह की ट्यूब्स है यहाँ पे। इस ट्यूब को सेंट्रल लाइन कहते हैं। और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन जब भी देना होता है पेरिफेरल एरिया से, तब हम वहां पे काम में लेते हैं सेंट्रल लाइन। तो सेंट्रल लाइन आपको याद रखना है, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन याद रखना है, पेरिफेरल जो है पर्पज से हम इसको यूज करते हैं, ये सब बातें आपको यहाँ पे याद रखना है। तो ये है सेंट्रल वीनस कैथेटर। बहुत इंपॉर्टेंट इमेजेस है, डिफरेंट टाइप की इमेजेस, डिफरेंट एस्पेक्ट से एग्जाम्स के अंदर इनको पूछा गया है, तो आपको अलग अलग तरीके से इनको याद रखना है ताकि जो है बहुत इजीली आप इसको रूल आउट कर सके, पहचान सके और एग्जाम में इसको करेक्ट कर सके। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो है आज के वीडियो लेक्चर के अंदर हमने यहाँ पे डिस्कस किए। इसी तरीके के मजेदार वीडियो को सुनने के लिए जुड़े हुए रहे मेरे यूट्यूब चैनल से। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव डालना ना भूलें। एक काम और करें, इस चैनल उस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें ताकि मैक्सिमम पीपल जो है इसका फायदा उठा सके। नेक्स्ट है, look at the picture and identify क्या है ये पिक्चर। चार यहाँ पे आपके पास में ऑप्शन है। फर्स्ट है non rebreather mask, nasal cannula, oxygen tent और artificial ventilation device. And this is the instrument, what it is. Very good. ये पूरा जो सेटअप है, ये जो है ये एम्बू बैग, इसको हम बोल, ये बीच वाला जो है ये बेसिकली एम्बू बैग कहलाता है, लेकिन ये पूरा सेटअप लगा रखा है। ये बीच वाला जो है ये एम्बू बैग है। हालांकि इसका एक सेपरेटली वीडियो भी हमने वहां पे डिस्कस किया था एम्बू का, आर्टिफिशियल मैनुअल ब्रीदिंग यूनिट, इसका मतलब इसको आर्टिफिशियल वेंटिलेशन डिवाइस बोल देते हैं अपन, है ना। आर्टिफिशियल तरीके से हम मरीज को वेंटिलेट करने के पर्पज से इस डिवाइस को काम में लेते हैं।
इसमें ये आगे की तरफ जो है मास्क है, पीछे की तरफ जो है ये ऑक्सीजन यूनिट है, इसके अलावा ये नॉन रीब्रीदर मास्क पीछे की तरफ लगा हुआ है, है ना। तो नॉन रीब्रीदर मास्क अलग है, नेजल कैनुला अलग होता है, ऑक्सीजन टेंट अलग होता है। ये आर्टिफिशियल वेंटिलेशन डिवाइस है और ये जो यूज किया जाता है इसको एम्बू कहते हैं, आर्टिफिशियल मैनुअल ब्रीदिंग यूनिट, जिसके सारे पार्ट्स को एक अलग वीडियो लेक्चर में हमने यहाँ पे पढ़ा भी है, जिसको आप जरूर रेफर करें ताकि आप इस इंस्ट्रूमेंट को बहुत अच्छे से पढ़ पाए, समझ पाए। तो ये पिक्चर है आर्टिफिशियल वेंटिलेशन डिवाइस का। तो ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आज के वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किए। इसी तरीके के मजेदार वीडियो को सुनने के लिए जुड़े हुए रहिए मेरे यूट्यूब चैनल से। एक काम आप जरूर करें कि इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने, तो सारथी बन के दिखाइएगा, अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं दोबारा एक नए वीडियो एक नई एनर्जी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।